नमबर एक, अपनी पतनी को गरम दूद के साथ जले भी जरूर खिलाएं, ऐसा करने से तोचा का अंदुरूनी निखार बरकरार रहता है 2. रात का खाना हमेशा अपने पत्नी के साथ ही खाए सही समय पर हमेशा अपने घर पहुचे ऐसा करने से आपकी पत्नी हमेशा खुश रहेगी और वह खुश रहेगी तो उनकी तोचा भी हमेशा दमकती रहेगी नमबर तीन, अपनी पत्नी को हमेशा उनकी मन पसंद की चीजे दिलाते रहें, उन्हें कभी भी नराज ना करें नमबर चार, साल में कम से कम दो बार अपनी पत्नी को साथ से दस दिनों के लिए तूर पर अर्था शहर से बाहर जरूर लेकर जाएं नमबर पाँच, अपनी पत्नी को हमेशा चांदी की पायल या बिच्छवे उपहार सरूप देते रहें, इनको पहन कर उनकी हड़िया हमेशा मजबूत बनी रहेंगी अगर आप बहुत ध्यान पुरुवक अपनी पत्नी की बातों को सुनेंगे तो वह खुश रहेगी और यदि वह खुश रहेगी तो घर के कामों के साथ साथ खुद पर भी ध्यान दे पाएगी नमबर साथ अपनी पत्नी से बात बात पर जगड़ा ना करें इससे उन्हें मानसिक संताब भी नहीं होगा और कोई चिंता भी नहीं होगी कोई परिशानी नहीं होगी और चिंता परिशानी ना होने पर उनकी तोचा में भी निखार रहेगा बुड़ा पर जल्दी नहीं आएगा नमबर आठ अपनी बैशलर लाइप को भूल जाएं और पत्नी वरत का पालन करें नमबर नौ अपने पत्नी के खानपान का विशेश तोर पर ध्यान रखें क्योंकि खानपान ही इंसान की अंदुरूनी और भारी काया को आकर्शक बनाता है नमबर दस आपका एक सौरी और ठेंक्यू आपकी पत्नी की आदी परिशानियों को कम कर सकता है परिशानिया कम होंगी तो आपकी पत्नी सुन्दर दिखेगी नमबर ग्यारा एक गुलाब समय समय पर अपनी पत्नी को अवश्य दे उन्हें मैसूस कराएं कि आप उनके लिए हर समय मुझूद है हर परस्थिती हर हाल में आप उनके साथ है नमबर बारा अपनी पत्नी को यथा संबग सम्मान दे रिष्टा चाहे कोई साभी क्यों न हो रिष्टे में आदर सम्मान पाना हर किसी को अच्छा लगता है नमबर 13, आप अपनी पत्नी को सुन्दर और जवान रख सकते हैं, इसके लिए आप उनकी जिम्मेदारियों को बाटें, उनके साथ अपनी जिम्मेदारियों को समझे नमबर चौदा ऐसा कहा जाता है कि चिंता चिता समान होती है और खुश मिजाज इंसान अपने आप ही सुन्दर और आकरशक नजर आने लगता है नमबर पंदरा यदि आप चाहते हैं कि आपकी बीवी सुन्दर आकरशक और जवान दिखे तो इसके लिए आप उने चिंता से मुक्त कीजिए और हमेशा खुश रखिए तैंक यू